मुभी के सुरूधा होती है वेस्ट वर्जिनिया के एक सेंटोरियम से वक्त है 1974 का या सेंटोरियम डिफॉर्म लोगों के लिए बनाया गया है जो भी डिफॉर्म लोग यह रहते हैं वो बर्थ डिफेक्ट के वजह से डिफॉर्म हुए थे उसी वग डॉक्टर ब्रेंडन आते हैं और डॉक्टर एना को कैदियों के बारे में बताते हैं लेकिन कुछ डिफॉर्म लोग डॉक्टर एन को पिछे से पकड़ लेते हैं और उनके बालों में से एक हेर्पिन को निकाल लेते हैं डॉक्तर ब्रेंडन और डॉक्तर एन और बढ़ते हैं तब डॉक्तर ब्रेंडन डॉक्तर एन को illegal brothers के sell में लेकर जाते हैं वो तीन ब्रदर कोई और नहीं बलकि three finger, saw two और one eye होता है डॉक्तर ब्रेंडन बताते हैं कि ये तीनो भाई में से सिलिकर को एक जंगल में मिले थे और इसी वज़ा से इन तीनो को illegal brothers कहा जाता है जब ये तीनो भाई मिले थे तब ये अपने parents को खा गये थे उसके बाद डॉक्तर उसे सबसे खतरनाक percent के बारे में बताता है ये तीनो अभी बच्चे थे लेकिन बहुत खतरनाक थे वो कितने खतरनाक थे इस चीज का अंगाजा इस बात से लगाया जा सकता है उन में से एक अपनी दो उंगलियों को खुद ही खा चुका था और इसलिए उसका नाम three finger पड़ा एक ने अपनी एक आंख निकाल कर खा ली थी और इसलिए उसे one eye कहा जाता है और इन लोगों में तीसरा जोकी अपने दातों को दिवारों से रगड़ता रहता था और इसलिए वह सौत उत था उसने बहुत सारे patient को काट कर बुरी तरह से जख्मी कर दिया था इन बातों को सुनकर डॉक्टर एन कहती हैं कि ये तीनों इतने सारे दर्द को कैसे सह लेते हैं तब डॉक्टर ब्रेंडन बताते हैं कि इन लोगों को तकलिफ महसूस नहीं होती है इसके बाद वो लोग आगे बढ़ते हैं वहीं दूसरी और जिस प्रेसेंड ने डॉक्टर एन के बालों से पिन निकाला था वह अब लोग अप को खुलने लग जाता है लेकिन वह ऐसा नहीं कर पाता है क्योंकि वह ज़्यादा होस्याब नहीं होता है यह करते हुए वह तीनों भाई उसे देख लेते हैं इसे देख कर वो तीनों उससे पिन मांते हैं जिस पर वासाः नहीं की तरफ बापीन ठेक देता है उन तीनों भाईों में सबसे तेज स्री फिंगर उस लॉक अप को खोल लेता है चुटके से ये तीनों भाई बाहर आ जाते हैं और सेक्योरिटी गाड को मार देते हैं तब ये लोग कंट्रोल रूम में जाकर सारे सिल्स को खोल देते हैं इसके बाद से वाजगा पुरी तरह से पगल खाने की तरह बन जाता है वो तीनों लोग डॉक्टर एन को पकड़ लेते हैं और उसे एलेक्ट्रिक सॉक देते हैं ये लोग डॉक्टर एन को तब तक सॉक्स देते हैं जब तक उसका दिमाग पूरी तरह से पक नहीं जाता इसके बाद वो लोग डॉक्टर ब्रेंडन को भी पकड़ लेते हैं ये लोग डॉक्टर ब्रेंडन को बहुत बुरी मौत मार देते हैं इसके बाद हमें 29 साल बाद का सीन दिखाया जाता है जहां हमें 9 इस्ट्विरेंट्स देखने को मिलते हैं जो कि स्नो में मस्ती कर रहे थे, उन्हें रात होने से पहले अपने ठीकाने पर लोटना था, लेकिन वह रास्ता भूल जाते हैं, उन सबसे माफी मागने के लिए विंसन अकेला है जेनरेटर ढूनने चला जाता है, विंसन को जेनरेटर मिल जाता है, वह जेनरेटर को ओन कर द लोगों को बहुत बुरी मौत मारते थे और उन्हें मारकर खाजाते थे लेकिन किसी को भी उसकी बातों पर यकिन नहीं आता है तब सभी लोग सोने चले जाते हैं रात को सब लोग अच्छे से सो जाते हैं लेकिन विंसिन को नेन नहीं आती है तब वह बाहर जाकर टहलना शुरू कर देता है वह देखता है कि सामने कोई खड़ा था वह देखता है कि सामने उसी का दोस्त बॉर्टर है जिसके कैबिन में उन्हें लोटना था जब वह उसके पास जाता है और उससे छूता है तो देखता है कि वह मर चुका है वह जैसे ही पीछे मुड़ता है सौत उत उसके सामने आ जाता है और एक iron road उसके सर पर घुसा देता है और उसे जान से मार देता है अगले दिन सुबह हो चुकी होती है लेकिन तुखान अब तक नहीं थमा था वहाँ विंसिन मिसिन था इसलिए जैना विंसिन के बारे में सब लोगों से सवाल करती है लेकिन किसी ने भी उसको नहीं देखा था इसके साथ साथ उन लोगों का सारा समान भी गयब हो चुका था लेकिन वो लोग सुचते हैं कि साइट विंसिन इस बार भी कोई मजाग कर रहा है सारे लोग विंसिन को ढूनना शुरू कर देते हैं उनमें से चार स्ट्रेंट्स बेस्मेंट की तरफ जाते हैं वहाँ उन्हें एक अजीब तरह का केज मिलता है जहां बहुत तरह के खतरनाक हतियार रखे होते हैं जब वह आगे बढ़ते हैं तब उन्हें सारे सेल्स मिल जाते हैं जहाँ इन तीनों illegal brothers को रखा गया था कुछ दूर आगे बढ़ने के बाद वो देखते हैं कि वहाँ बहुत सारा खून लगा हुआ है जिसे देखकर वो लोग दर जाते हैं basement काफी बड़ा होता है इसलिए वो लोग अलग-अलग हो जाते हैं और बिन सिंग को ढूनने लगते हैं अलग होने के बाद जैना किचन में जाती है जहाँ वा देखती ही की सोतूत बौर्टर के टुकड़े कर रहा है तभी थ्री फिंगर वहां आकर सोतूत को वहां से ले जाता है यह सब देखकर जैना भी वहां से जल्दी से भाल जाती है वह उन लोगों के पास आकर सब कुछ बताती है तभी बॉटर के जैकेट में कुछ उनके सामने आकर गिरता है कैनिया उसे चेक करने के लिए जाती है जैसे ही वह उस जैकेट को खोल कर देखती है तो वहां बॉटर का कटावर सर होता है ये तीनों उसका सर देखकर काफी डरे हुए होते हैं तभी ये तीनों भाई केलियर के गले में थार डाल कर उसे उपर खिच लेते हैं तब कैल जल्दी से आकर उसे पकड़ लेता है वह उसे बचाना चाहता है लेकिन उसके खून से वह पूरी तरह नहा जाता है इतनी कोशिस करने के बाद भी वह कायल को नहीं बचा पाता है उसका सर धर से अलग होकर गिर जाता है यह देखकर वो लोग वहाँ से भागने की कोशिस करते हैं लेकिन उनकी स्नो मोटर्स चल नहीं रही थी क्योंकि इन तीनों भायों ने स्नो मोटर्स की स्पार्ट प्लक निकाल दे थी यह सब होता देखिन लोगों को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए उन्हीं में से एक लड़की जिसका नाम लॉरेन होता है वह स्केट चैंपियन थी वह डिसाइट करते ही कि स्केटिंग करते हुए वह मदद मागने के लिए आगे जाएगी तब वह मदद लाने के लिए वहाँ से चली जाती है बाकि सब के पास गरम कपड़े नहीं थे गरम कपड़े नहीं होने के कारण ये लोग आगे नहीं जा पाते हैं तब ये लोग इंचार्ज ओफिस में खुद को लॉग करने का प्लान में बनाते हैं। तब ये लोग जल्दी से भाग कर ओफिस में जाते हैं और खुद को अंदर से लॉग कर लेते हैं। अपनी सेफटी के लिए इन लोगों के पास कुछ नहीं था। बैसमेंट में इन कार निकलते हैं और वहां से बहुत सारे हथियार ले जाते हैं दूसरी तरफ वन आई ओफिस के दरवाजे में छेद करके केनिया को पकड़ लेता है वहीं पर एक दूसरी लड़की सोतूत के हाथ में ब्लेड मारती है तब सोतूत उसे छोड़ देता है इधर ये तीनों बैसम सुन सकते थे इन लोगों के ऑफिस में बहुत बहत सकती है और लास्त में ये समसै लोग उसे बचाने के लिए चले जाते हैं तब कायल उन्हें जलाकर मारने कर फैसला करता है लेकिन Kenya उसे ऐसा करने से रोग देती है Kenya काईल से रिक्वेस्ट करती ही किवा इन्हें नहीं जलाए तब काईल इस जेल के किनारे पहरा देने के लिए रुख जाता है और ये सारे लोग जाकर सोजाते हैं इन लोगों को उसी सेल में लॉक किया गया था जहां ये लोग 29 साल पहले लॉक थे उन लोगों के लिए सबसे अच्छी बात यहा थी जिस पेंसे इन लोगों ने उस लॉक को खोला था वह पिन अभी भी वही पड़ी थी तब त्रीफिंगर अपनी स्मार्टनेस दिखाकर लोग को खुल देता है और बाहर आते हैं ये लोग काईल को पकड़ लेते हैं जब केनिया काईल को चिक करने के लिए जाती है तब खुद बखुद जनरेटर बंद हो जाता है और हर तरफ हंधेरा चा जाता है और वहाँ पर आकर वह डेखती हैं कि ना तो वहाँ पर काईल है और ना ही वो तीनो सेल के अंदर है वह वापस आकर सबको बताती है ये वो तीनो सेल से बाहर आ चुके हैं उसे वक्ष कोई दरवाजय पर आजाता है जिसका फेस कबर होता है वो लोग समझते हैं कि सायद ये थ्रीफिंगर है जिसे वो लोग बली बेहरमी से मार देते हैं वो लोग उस सक्स को इतना मारते हैं कि वो जान से मर जाता है उसे मारने के बाद ये लोग उसका फेस देखते हैं तो उन्हें पतर चलता है कि वो थ्री फिंगर नहीं बलकि काईल था जिसके जुबान कटी हुई थी उसे देखकर वो लोग वहाँ से भागने की कुसिस करते हैं लेकिन ये तीनों भाय उनके पीछे पढ़ जाते हैं भागते भागते ये लोग उनके रूम्स तक पहुँच जाते हैं जहां पर इन लोगों का समान भी रखा हुआ था वो लोग अपने गर्म कपड पहन कर खिटकी से बाहर आने का डिसिजन लेते हैं लेकिन वह एक सेनेटोरियम था और इसलिए सारे विंडोस सेल्ड थे और वहीं पर उन्हें एक टूटी गरी खिटकी मिलती हैं लेकिन उस खिटकी के पीछे बहुत सारी बर्फ जमी हुई थी सारा उस बर्फ को हटाने लगती हैं लेकिन उसी वक्त वो तीनो भाई भी वहां पहुँच जाते हैं थ्री फिंगर दर्वाजा तोड़ने की बहुत कोशिस करता है स्री फिंगर के बाद अब सोतूत उस दर्वाजे को तोड़ने की कोशिस करता है इतनी ही देर में सारा बर्फ से एक रास्ता बनाने में कामियाब हो जाती है और वो लोग वहां से बाहर निकल जाते हैं लेकिन जैना बाहर नहीं निकल पाती है और वो वहीं फस जाती है सोतू ड्रिल लेकर उसे मार देता है बागी तीनों जान बचा कर वहां से भागते हैं लेकिन वो तीनों भाई भी इन लोगों के पीछे आते हैं सोतू तुत ब्रिजिट को पकड़ लेता है जिस पर चाकू सिर्फ वो उसके हाथ पर हमला करती है तब वो उसे छोड़ देता है दूसरी तरफ हमें लौरन दिखाई जाती है जो बर्फ जमने के वज़ा से मर चुकी होती है यहाँ सैड मॉमेंट यह है कि रोड उसके सामने होती है लेकिन तुफान के वज़ा से उसे नजर नहीं आया और वो हमत हार कर वहीं बैठी रह गई अब सिर्फ केनिया और सारा ही बचे होते हैं और केनिया अपनी जान बचा कर भाग रही होती है वन आय उसके पिछे पड़ा हुआ होता है अभी वो केनिया को पकर नहीं वाला होता है इस सारा उसे माल कर नीचे गिरा देती है और वो लोग अपनी सुनो मोटर लेकर वहां से चले जाते हैं वो लोग दोनों बहुत खुस होते हैं क्योंकि उन लोगों ने अपने प्लान के रिकॉर्डिंग किया होता है वो लोग इतने खुस होते हैं कि वहां पर लगी वी वायर उन्हें नजर नहीं आती और उन दोनों का सर धर से अलग हो जाता है तब three finger वहाँ आता है और उनके सर उठाकर वहाँ से ले जाता है और उनकी body वही पर पड़ी रहती है और यही पर यह movie खत्म हो जाती है